रासन कटोती को लेकर ग्रामीनों ने एमो को सौपा आवेदन दीलर कर रहे हैं दबंगई गरीबों के राशन में कर रहे हैं भारी कटोती पुर्वं में जिला पदा अधिकारी के द्वारा इस डीलर का सोकोज भी किया गया था फिर डीलर अपने हरकत से बाज नहीं आ रहे है नियूज 9 टाइम सिक्टा से सफिर एमत के रिपोर्ट पश्चमी चमपारन के सिक्टा प्रखंड में एक बार फिर रासन कटोती का मामला प्रकास में आया है जहां पूरा प्रदेश कोरोना की महामारी से लड़ी रहा है जिसको देखते हुए बिहार सरकार रासन का धायू क वो मुफ्त में दो माईने की रासन मुहया कराई ताकि इस महामारी में लोगों को कुछ सहूतलियत मिल सके लेकिन इस बीज डीलरों की मनमानी भी स्तात्वे असमान पर दिखी जा रही है मामला सिक्टा प्रखंड चेत्र के मुरली परसौनी पंचायत अंतरगत गौरीपूर स एक टोला गाउं से जुड़ा हुआ है यहां के दीलर एकबाल बैठा जिनकी अनुग्यप्ति संख्या 126 है उनके द्वारा कारधार को से यूनिट के अनुसार पैसा तो लिया जाता है लेकिन उसके अनुसार रासन नहीं दिया जाता जिसको लेकर इस्थानिया लोगों में आक्रोस व्याप्त है का धायों का कहना है कि डीलर एक बार बैठा के द्वारा हमेशा रासन के लिए यूनिट के हिसाब से पैसे लिये जाते हैं लेकिन उसके अनुसार रासन नहीं दिया जाता है और पूछने पर दुरवयवार करते हुए धमकी बरे सब्दों में कहा जात कर उक्तर डीलर पर कारवाई करने की मांग की है वहीं जब हमारे संबादाता द्वारा डीलर के उपर लगाए गया आरोप पर उनका पक्ष जानने की कोशिश की गई तो उनके पक्ष देने से साफ मना कर दिया गया आपको बताया दी कि विगत 21 अपरेल 2020 को इस डीलर पर प आप्ठ हुआ है जांचो परांच कारवाई की जाएगी नियूस नाइन टाइम्स अच्छा तो कौन गाँ होई शेखवा टोला अच्छा तो प्यार का कारवाई हो और हुआ देला बानी जीक सो रोपे है और हुआ मिलल बाद दौस कि लूट की जाते हैं रासन लेने के लिए तो बोलते हैं आठी आदमी के मिलेगा जबकि दस आदमी के नाम है रासन कार्ड हमें पैसा कितना लिते हैं पैसा एक 113 पे लेते हैं 133 रुपे तो हम लोग कुछते हैं कि हमको 20 मिक शादमी के आता सकार्डन काडमें तो इतना हok दो अभिमाहमारी में इतना मजबूरी है लोग होका और उसमें भी हम लोग कि सदिय आपका पुरा नाम अफ्ताब आलम पंचायत पंचायत मुल्डी पर सहुने झालम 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 झालम।